पहारो का दामन छूट न जाए पहारो का दामन छूट न जाए फूलो का आंगन रूठ न जाए ये सिंगार कदर पन रूठ न जाए तडप तडप के प्यार में तेरी हाँ तडप तडप के प्यार में तेरी जोगन न बर जाए कही देर ना हो जाए कही देर ना हो जाए कही देर ना हो जाए मैं भी तो यही प्राठना करूंगे नमस्ते दी दी जी हाँ अगर मेरे भाईया के रिहाई में वो रुकावट बने वाला था तो भगवान ने उसका जो हश्र किया है वोगल खुछ सही है अरे जोती तुम आने से पहले एक फोन तो कर दिया होता बता तो दिया होता कि तुम आ रही हो नमस्ते बाभी मैंने तो आपको बताया था आपने यहाँ किसी को नहीं बताया क्या मैंने तो सुचा था कि आप हर बार की तरह इस बार भी मजाग करे होंगे छोटी बबी क्यूंकि आप आने के लिए तो कहती है लेकिन आपके पास आने के लिए वक्त नहीं होता लेकिन अब वक्त निकाल कर आई हूँ भबी इस जोटी ने ससराल में तो उजाला पैला दिया है अब माईकी का अंधिरा दूर करना चाहते हूँ नहीं दीदी यहाँ पर कोई अंधिरा नहीं इस अंधिरी की बात करें है मुझे तो लगता है मदुरी मा कि यहाँ सब अंधिरे में है मेरे भाया जेल की अंधिरी कोटी में होंगे लेकिन यहाँ इस घर का हर शक्स अंधिरे में ही तो है क्योंकि उन्हें कोई भी बात दिखाई नहीं देते आप क्या यह कहने आई हैं बुआ कि हम लोगों को पापा की फिक्र नहीं है या यह ऐसास दिलाने आई है कि पापा की फिक्र सिर्फ आपको है नहीं ब्रिंग मैं तो सिर्फ यह देखने आई हो कि भाईया की फिक्र यहां किस दिसको है क्योंकि दूर रहकर मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था लेकिन यहां आकर मैंने यह देखा है कि पचास लाग की फिरौती दी गई है अपनी बहु को बचाने के लिए तारीफ की बात देखो जोती हालात के साथ चलना सब की मजबूरी होती है बिटा कभी कभी इंसान मजबूर होता है बाबजी लेकिन कई बार इंसान मजबूर होने का दिखावा भी तो करता है आरदी के वापस आने पर लोग आपकी तारीफ कर रहे होंगे लेकिन इस तारीफ की बढ़ी पुराई यह कि मेरे भईया अभि तक चेन में ही है लेकिन दीदी दूर रहकर यह भी तो नहीं जाना जाशता है कि भाईया को बचाने के लिए हमने क्या क्या किया कितनी कोशिशें की उनी कोशिशों को तो देखने आई तुमें रिशी फिर छोड़ो इन बातों को भाभी वो पचासला की बहु कहां है मैं भी तो उसे मिलना चाहूंगी कही लेर ना हो जाए जड़ा देखो तो सही कि मेरे प्रेव ने कैसी बहु ढूंडी है जिसके लिए यहां हर कोई इतना परेशान है हाँ बहु जोती को अंदर ले जाओ आई चोटी पापी माधुरी माधूरी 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 मेरा ये वैग मेरे कमरे में रखतो हो और हाँ कमरे की सफाई भी करना हाँ क्यूंकि मैं यहां कुछ दिनों के लिए रुखने वाली हूं समझे तूं जी दी चली ना भावी मुहाँ मुहाँ सोमनाथ के बारे में कुछ पता लगा क्या पता लगा और श्पिटल में उसके खलत ना जुक है कभी भी उसके मौत की ख़वार आ सकती है मैं यह पूछ रहे थी कि क्या इस पारे में कुछ पता लगा कि उस पर गोली चलाने वाला कौन था कैसी बात कर रही हो तुम गाउं में किसी भी आदमी से पूछो हर आदमी यही कह रहा है कि गोली जो है अउजी चाचा नहीं चलाई होगी क्योंकि गाउं में किसी भी आदमी को बंदूग पकड़ना नहीं आता लेकिन उनका तो कहना है कि बंदूग उनके घर से चुराई गई है खुद को बचाने के लिए अगर उसकी जगह पे कोई होता तो वो भी यही करता क्या ऐसा कभी होता है कि बंदूग उसी दिन उसी वक्त चुराई गई हो जब प्रेम सोना आपको पकड़ कर ले जा रहा था क्या बंदूग चुराने वाले को यह बात मालूम थी मैं तो कहता हूँ कि किसी की बातों में आने की जरूरत नहीं है यह कानून का मामला है कानून को ही समझने दो अगर सोना आपकी हत्तिया हुई है तो बल्दे और चाचा धिरफ़ताद होंगे क्योंकि सारे सबूर कुलिस के हाँ आ चुके हैं हालो हालो का क्या क्या बात है किसका फोन था हॉस्पिटल से खबर है कि सुमनाथ नहीं रहा है क्या हाँ डॉक्रा सुमनाथ को नहीं बचा पाए मंगल और उसके घर वाले उसके लाश टेके आ रहे है वाह इसी खबर का तो इंतजार था यह हुई नहीं बात यानी जो काम धनन्य जीने मुझे दिया था वो पूरा हुआ सुमनाथ नहीं रहा और उस पर गोली चलाने का इल्जाम बल्देव चाचा पर है इल्जाम नहीं सच्चाई है कानून की नजर में आज बल्देव चाचा सुमनाथ के कातिल है तो कानून उन्हें सजा जरूर देगा अब अफसोस तो चंद्रावती पर हो रहा है अब चंद्रावती और उसके बच्चों कर क्या होगा क्या गुजर रही होगे चंद्रावती पर क्या है क्या हो जाए